नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshitastro master में। मेरे मिथुन लगन और मिथुन राशि वाले दोस्तों कैसे हो? दोस्तों बात करें जनवरी 2021 की तो इस माह आपका साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास ऊंचाइयों पर रहेगा। अष्टम गोचरस्थ शनि के प्रभाव से भाग्य में कुछ कमी बनी हुई है। भाग्य का पूर्ण रूप से सहयोग नहीं मिल पा रहा है, परंतु अब आप भाग्य भरोसे नहीं बैठेंगे। अपनी मेहनत और पराक्रम से लाभ मार्ग प्रशस्त करेंगे। मेहनत और पुरुषार्थ में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं करेंगे। आपका अपने प्रति विश्वास आपको लगातार विजय दिलवाएगा। ग्रह गोचर के अनुसार अब आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर कार्य करेंगे, खूब मेहनत करेंगे। लाभ में गोचरत साहस पराक्रम कारक मंगल के प्रभाव से आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। मेहनत का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा, बल्कि मेहनत से अधिक ही लाभ मिलेगा। दोस्तों, इस अवधि में मेहनत से अधिक लाभ मिलने से आप जोश, उत्साह और प्रसन्नता में रहेंगे। पूर्ण माह मंगल लाभ भाव में गोचर करेंगे। मंगल का गोचर अति उत्तम और लाभप्रद बना हुआ है। मंगल के प्रभाव से आपकी एकाग्रता अपने आय संबंधित लक्ष्यों पर बनी रहेगी। आप अपने भावी कार्य के साथ साथ आय के अन्य स्रोतों पर भी कार्य कर सकते हैं। दोस्तों, मंगल का शुभ गोचर लाभ, पदोन्नति, प्रगति तथा प्रयासों में सफलता का सूचक है। आपके द्वारा किए गए प्रयासों से आर्थिक उन्नति, लाभ तथा आय वृद्धि के प्रबल योग बनेंगे। दोस्तों, मंगल भूमि पुत्र है, इसलिए मंगल का भूमि भवन और जमीन जायदाद से गहरा रिश्ता है। लाभ भाव में गोचरस्थ मंगल आपको भूमि भवन और जमीन जायदाद से लाभ करवाएंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित कार्य करने वाले दोस्तों के लिए मंगल का गोचर विशेष लाभप्रद साबित होगा। दोस्तों, मंगल के गोचर से भूमि भवन से संबंधित कार्यों द्वारा आय में वृद्धि हो सकती है। प्रॉपर्टी को किराए पर देकर या किराए वृद्धि के रूप में आय बढ़ सकती है। साहसपूर्ण एवं जोखिमपूर्ण कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। मंगल की शत्रु स्थान पर दृष्टि पड़ रही है, इससे आप शत्रुओं पर बहुत ही सरलता से विजय प्राप्त करने में सफल रहेंगे। विरोधी संधि करने के लिए पीछे पीछे घूमेंगे तथा विरोधियों के माध्यम से भी लाभ के योग बनेंगे। दोस्तों, इस माह मंगल के अतिरिक्त दूसरे ग्रहों का गोचर मिला जुला रहेगा। 4 जनवरी को शुक्र राशि परिवर्तन कर सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे।
शुक्र के इस भ्रमण से जीवन साथी के स्वास्थ्य और स्वभाव में बेहतर बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि शुक्र रोग स्थान पर राहु केतु और मंगल से पीड़ित थे। अब वह राहु केतु और मंगल के अशुभ प्रभाव से मुक्त हो चुके हैं। दोस्तों, शुक्र का सप्तम भाव में भ्रमण दाम्पत्य जीवन में मधुरता वृद्धि करेगा, परंतु सप्तम भाव में सूर्य की युति के फलस्वरूप यदा कदा पति पत्नी में क्रोध के वशीभूत होकर मतभेद पैदा होंगे। खासकर 14 जनवरी तक खास सावधानी बरतें। 14 जनवरी को सूर्य सप्तम भाव से प्रस्थान कर जाएंगे, तब दाम्पत्य जीवन में तालमेल एवं मधुरता बढ़ेगी। दोस्तों, सूर्य के राशि परिवर्तन से पहले 5 जनवरी को राशि स्वामी बुध राशि परिवर्तन कर अष्टम भाव और मित्र राशि में प्रवेश करेंगे। दोस्तों, राशि स्वामी बुध का राशि परिवर्तन धन के संबंध में उत्तम है, परंतु स्वास्थ्य की अनदेखी ना करें। स्वास्थ्य के प्रति पूर्ण रूप से जागरूक रहें। धन में वृद्धि होगी, जमा पूंजी में वृद्धि के साथ बैंक बैलेंस बढ़ेगा। व्यापार कारक बुध के साथ व्यापार भाव के स्वामी गुरु की दृष्टि धन भाव पर पड़ रही है। व्यापारी दोस्तों को प्रचुर मात्रा में धन लाभ दिखाई दे रहा है। अकस्मात धन लाभ के प्रबल योग नजर आ रहे हैं। दोस्तों, अष्टम भाव में बन रही ग्रह गोचरीय स्थिति पैतृक संपत्ति संबंधी, ससुराल पक्ष द्वारा पुराने किसी निवेश या अन्य किसी रूप में अकस्मात धन लाभ करवा सकती है। तंत्र मंत्र, ज्योतिष या अन्य किसी गूढ़ विद्या से जुड़े दोस्तों को इस अवधि में धन लाभ के अनुकूल अवसर पैदा होंगे। ईमानदारी और निष्ठापूर्वक कार्य कर ग्रह गोचर का उत्तम लाभ उठाएं। दोस्तों, उधर सप्तम भाव में ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्य के प्रभाव से आपके स्वभाव में क्रोध और अहम में वृद्धि हो रही है। इस माह आपको क्रोध और वाणी पर नियंत्रण रखना बहुत ही आवश्यक रहेगा। जीवन साथी के साथ भागीदार से भी तालमेल एवं मधुरता बनाए रखें। दोस्तों, 14 जनवरी को सूर्य भी राशि परिवर्तन कर अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। दोस्तों, अष्टम भाव में सूर्य शनि का गोचर एक करेला तो दूसरा नीम चढ़े जैसा है। 14 जनवरी के बाद व्यर्थ के वाद विवाद से दूरी बनाकर रखें। जितना हो सके व्यर्थ के वाद विवाद और लड़ाई झगड़े से अपने आप को दूर ही रखें, नहीं तो बेकसूर होते हुए भी कसूरवार ठहरा दिए जाएंगे। मान प्रतिष्ठा में कमी हो सकती है। सरकारी झमेलों में ना फंसें, सरकारी नियमों का पूर्ण रूप से पालन करें। दोस्तों, इस अवधि में सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना है तो उसे कुछ समय के लिए टाल देना ही बेहतर रहेगा। दोस्तों, सूर्य का राशि परिवर्तन कुछ नकारात्मक रहेगा। पिता और पुत्र के मध्य भी मतभेद पैदा हो सकते हैं। 14 जनवरी के बाद पिता की स्वास्थ्य संबंधी नियमित रूप से जांच पड़ताल करवाते रहें।
कुटुंब में सुख शांति का माहौल बनाए रखें। दोस्तों 25 जनवरी को राशि स्वामी एक बार फिर राशि परिवर्तन कर नवम भाव में प्रवेश करेंगे। दोस्तों नवम भाव भाग्य से संबंधित बहुत ही शुभ तथा महत्वपूर्ण भाव है। दोस्तों यह अवधि आपके भाग्य में वृद्धि करने वाली रहेगी। भाग्य के सहयोग में कमी बनी हुई थी, परंतु अब राशि स्वामी के गोचर से भाग्य की प्रबल शक्ति प्राप्त होगी। भाग्य के सहयोग से आपके रुके हुए शुभ एवं महत्वपूर्ण कार्य पूर्ण होंगे। सोया हुआ भाग्य जागेगा। ईश्वरीय शक्ति और धर्म पर से डगमगा रहा विश्वास अब पुनः जागृत होगा। स्वास्थ्य के संबंध में भी यह भ्रमण शुभ है। शारीरिक स्वास्थ्य उत्तम होगा। शारीरिक स्वास्थ्य के साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ, प्रसन्न एवं शांत रहेंगे। राशि स्वामी बुध का त्रिकोण स्थान में भ्रमण आपको मानसिक रूप से मजबूत बनाएगा। व्यापारी दोस्तों के लिए भी यह अवधि काफ़ी सकारात्मक रहेगी। व्यापार भाव में शुक्र का भ्रमण तो व्यापार कारक बुध का भाग्य भाव में भ्रमण व्यापारी दोस्तों के व्यापार में एक नई जान लेकर आएगा। घर से दूर विदेश तक व्यापार का विस्तार संभव है। किसी न किसी रूप में विदेश से तार जुड़ेंगे। व्यापारिक यात्राएं लाभप्रद साबित होंगी। दोस्तों व्यापार में विस्तार के लिए आपकी मेहनत के साथ बुद्धि बल का भी बहुत बड़ा योगदान रहेगा। आप अपने बुद्धि बल और सूझबूझ से व्यापार के रास्ते आने वाली बाधाएं दूर करेंगे। दोस्तों 28 जनवरी को शुक्र भी एक बार फिर राशि परिवर्तन कर अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे और विपरीत राजयोग का निर्माण करेंगे। दोस्तों दूसरे ग्रहों का अष्टमस्थ गोचर कष्टकारी होता है, परंतु शुक्र इसका अपवाद है। शुक्र का अष्टम भाव में गोचर मिश्रित फल युक्त रहेगा। दोस्तों इस मिश्रित फल में शुभ फल का प्रतिशत ज़्यादा होगा। धन सुख में वृद्धि होगी। विदेशी धन लाभ के योग बनेंगे। दोस्तों बात करें प्रेम संबंधों की तो 4 जनवरी के बाद का समय प्रेम संबंधों के लिए उत्तम है। जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा प्रेम संबंध गहरे और मजबूत होते जाएंगे। 14 जनवरी को सूर्य और शुक्र की युति टूट जाएगी। शुक्र मजबूत स्थिति में आ जाएंगे। 14 जनवरी के बाद का समय प्रेम संबंधों में एक नई ऊर्जा और जोश लेकर आएगा। दोस्तों 14 जनवरी के बाद प्रेम संबंधों में आनंद और रोमांच की वृद्धि होगी। इस अवधि में प्रेम संबंधों को विवाह सूत्र में बांधने के कार्यों में तेजी आएगी। दोस्तों बात करें शिक्षा की तो शिक्षा के संबंध में माह के शुरुआती समय में शिक्षा में अभिरुचि और एकाग्रता भंग होगी, परंतु जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा एकाग्रता और रुचि में वृद्धि देखने को मिलेगी और माह का अंतिम सप्ताह शिक्षा के संबंध में बढ़िया रहेगा। विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा कार्य करेंगे। दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।